वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है Online Exam Prepration पर which is the part of studyforcivilservices। दोस्तों आज देखेंगे नवंबर महीने की महत्वपूर्ण नियुक्तियां। नवंबर महीने में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण नियुक्तियां की गई, appointments कौन-कौन सी हुई, इनको आज देखेंगे। Current Affairs का ये पार्ट रहेगा, इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा, तो देखिए आगे आने वाले एग्जाम में आपके current Affairs के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नाम दिया गया है लूला डा सिल्वा और ये ब्राज़ील के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं, नियुक्त हुए हैं। इससे पहले भी ये राष्ट्रपति रह चुके हैं, 2002 से 2010 तक ब्राज़ील के राष्ट्रपति रह चुके हैं। इसके अलावा 1 जनवरी 2023 को ये ब्राज़ील के उनतालीसवें राष्ट्रपति बन जाएंगे, थर्टी नाइन्थ नंबर के ये हो जाएंगे फिर से, इसको याद रखें। इसके बाद अगला नाम दिया गया है माता अमृतानंदमयी और ये अम्मा के नाम से जानी जाती हैं, भारत की नागरिक हैं। इसके अलावा सी ट्वेंटी के अध्यक्ष चुने गए हैं ये। यह जी ट्वेंटी का ही एक आधिकारिक समूह है, सी ट्वेंटी की बात हो रही है यहाँ पर, और ये जी ट्वेंटी का एक ऑफिशियल ग्रुप ही है, इसके अंदर ही ये आता है और अभी इसके अध्यक्ष चुन लिए गए हैं माता अमृतानंदमयी। क्लियर है। इसके बाद अगला नाम दिया गया है इसराइल के प्रधानमंत्री कौन बने हैं, बेंजामिन नेतन्याहू। इससे पहले भी रह चुके हैं और अभी तक यही थे बेंजामिन नेतन्याहू। इससे पूर्व ये उन्नीस सौ छियानवे से निन्यानवे तक रहे। इसके अलावा 2009 से अब तक थे, 2021 तक, और फिर से एक बार बन गए हैं। इनकी जो पार्टी है दक्षिणपंथी लिकुड पार्टी, ये इसराइल की 120 सीटों वाली संसद जिसे नेसेट कहा जाता है, उसमें 32 सीटें इन्होंने हासिल की। तो यहाँ से एक प्रश्न और आपके लिए बन गया कि इसराइल की संसद का नाम क्या है। अपने यहाँ जैसे अपनी जो पार्लियामेंट है उसको संसद कहा जाता है, लोकसभा राज्यसभा, तो उसको संसद कहते हैं संयुक्त रूप से। और यहाँ पर संसद का नाम, पार्लियामेंट का नाम क्या है, नेसेट है, तो उसको याद रखना है। यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। यहाँ पर इन्होंने 32 सीटें अर्जित की। अगला बाकी यही दिया गया है, उन्नीस सौ छियानवे से निन्यानवे तक रहे, इसके अलावा 2009 से 21 तक रह चुके हैं और अभी फिर से ये चुन लिए गए हैं। एक और अतिरिक्त फैक्ट यहाँ पर दिया गया है, यह यह स्वतंत्रता की घोषणा के बाद इजराइल में पैदा होने वाले पहले प्रधानमंत्री भी हैं, तो इनसे रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट हो सकता है कभी, जैसे कि एक प्रश्न के प्रारूप में बदलाव किया जाता है, प्रश्न को थोड़ा सा कठिन बनाने के लिए आपसे 2 या 3 तथ्य वाला प्रश्न पूछा जाता है, कथन वाला, और उसमें से पूछ लेते हैं कि कौन सा कथन सही है या फिर कौन सा कथन गलत है निम्न में, निम्न में से, तो वहाँ पर आपको कंफ्यूज करने के लिए इस प्रकार के तथ्य दे दिए जाते हैं। इसके बाद अगला नाम दिया गया है लियोनेल मेसी। ये बायजू की सामाजिक पहल एजुकेशन फॉर ऑल के वैश्विक एम्बेसडर बन गए हैं, एम्बेसडर बने हैं ये। बायजू एक एजुकेशनल एप्लीकेशन भी है, वेबसाइट भी है इनकी। और इसके अलावा यहाँ पर एक अतिरिक्त तथ्य दिया गया है, बायजू कतर फीफा विश्व कप की आधिकारिक प्रायोजक भी है, तो इसको याद रखना है। लियोनेल मेसी इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। इसके बाद अगला नाम दिया गया है डॉक्टर जी हेमा प्रभा। ये आई सी ICAR ICAR sugar cane breeding institute की पहली महिला निदेशक चुन ली गई हैं, डॉक्टर जी हेमा प्रभा। तो इनको याद रखना है। अगला नाम है सुब्रकांत पांडा और ये फिक्की के नए अध्यक्ष बने हैं सुब्रकांत पांडा। किशोर कुमार बासा ये राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। इसके बाद दिया गया है गौरव द्विवेदी। गौरव द्विवेदी ये प्रसार भारती के सीईओ बन गए हैं, प्रसार भारती के सीईओ बन चुके हैं गौरव द्विवेदी। इसके बाद अगला नाम आप देख रहे हैं तैयब इकराम दिया गया है और ये अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बन गए हैं? तैयब इकराम। इसके बाद अगला नाम दिया गया है मौरा हीली और ये मैसाचुसेट्स की गवर्नर बन गई हैं, डेमोक्रेटिक पार्टी की है ये, मैसाचुसेट्स की गवर्नर चुन ली गई हैं मौरा हीली। यह अमेरिकी इतिहास में गवर्नर पद तक पहुंचने वाली पहली समलैंगिक महिला बन गई हैं। तो ये इनसे रिलेटेड तथ्य है, इसको याद रखें। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, अगला तथ्य देखेंगे, अगला नाम देखेंगे ऋतुराज अवस्थी और ये बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष चुन ली गई हैं ऋतुराज अवस्थी। बाईसवें विधि आयोग का गठन न्यायमूर्ति बी एस चौहान की सेवानिवृत्ति के चार वर्षों के पश्चात किया गया था। 2018 में इनकी सेवानिवृत्ति हुई थी। इसके बाद किया गया बाईसवें विधि आयोग का गठन। कर्नाटक उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है और विधि आयोग के अध्यक्ष और उनके सदस्यों की नियुक्ति केंद्र सरकार के द्वारा की गई है। तो ऋतुराज अवस्थी बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष चुन ली गई हैं। इंपॉर्टेंट तथ्य ये बन सकता है। इसके बाद अगला नाम दिया गया है एनी अब्राहम एवं सीमा धुंडिया। एनी अब्राहम त्वरित कार्रवाई बल आर ए एफ एवं सीमा धुंडिया बिहार सेक्टर की आई जी नियुक्त हुए हैं और यह दोनों ऑफिसर पहली बार से सी आर पी एफ में महिला अधिकारी के रूप में वर्ष उन्नीस सौ सतासी में शामिल हुई थी। यह पहली बार है जब सी आर पी एफ ने किसी महिला अधिकारी को आई जी नियुक्त किया है। तो इम्पॉर्टेंट है जब कोई चीज़ पहली बार होती है, किसी का पहली बार गठन होता है या फिर कोई पहली बार नियुक्त होता है और पहली महिला, तो इसको याद रखना है, इंपॉर्टेंट बन जाती है वो चीज़, एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद अगला नाम दिया गया है अरविंद विरमानी और ये नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त हुए हैं। नीति आयोग के अन्य मौजूदा सदस्य वी के सारस्वत हैं, रमेश चंद्र हैं और वी के पॉल हैं। सुमन बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री होते हैं। अभी प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी हैं। तो ये नीति आयोग के अध्यक्ष हो जाएंगे। इसके बाद अगला नाम दिया गया है न्यायमूर्ति धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। ये पचासवें मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने उन्हें राष्ट्रपति भवन में पचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलाई। इससे पूर्व तेरह मई 2016 को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त किए गए थे। इन्होंने पूर्व मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित का स्थान लिया है और इनका कार्यकाल दो साल रहेगा। 2024 10 नवंबर 2024 तक ये न्यायाधीश रहेंगे। इनके पिता वाई वी चंद्रचूड़ भारत के सोलहवें मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं और वे सबसे लंबे समय तक, लगभग सात वर्ष तक इस पद पर बने रहने वाले भारत के मुख्य न्यायाधीश थे।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियाँ देखी। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी Online Exam Prepration के साथ जुड़े रहें। नमस्कार।